संस्कृत भाषा की बेसिक कॉंसेप्स क्लियर करूंगी जिससे आपकी संस्कृत भाषा पर पकड़ मजबूत होगी आप संस्कृत भाषा की बारे क्यों को जान पाएंगे और इस विशे में आपकी रूची भी बढ़ेगी तो शुरू करते हैं लेट्स गेट स्टार्टेड जैसा के आप जानते ही हैं हिंदी भाषा में दो वचन होते हैं एक वचन तथा बहुवचन परंतु संस्कृत भाषा में तीन वचन होते हैं एक वचन दो वचन तथा बहुवचन एक वचन वह शब्द जिससे हमें एक व्यक्ति एक वस्तु अथ्वा एक प्राणी के बारे में जानकारी होती हैं जैसे कि दो गमले, दो बच्चे, हम दोनों, वे दोनों, तुम दोनों इत्यादी बहुवचन वे शब्द हैं जिससे हमें दो से जादा व्यक्ति, वस्तु या प्राणीयों के बारे में जानकारी मिलती हैं जैसे कि गमले, राखिया, वे सब, हम सब, इत्यादी सैस्कित प्याकरण मूलतहां दो रूपों पर आखा दे हैं एक धातुरू, दूसरा शब्द, धातुरू चार प्रकार के होते हैं सबसे पहले लटलकार लटलकार, लटलकार को लटलकार यानि की प्रेजन्टेंस जो अभी हो रहा है प्रेजन्ट में, उसे लटलकार में संबोधित किया जाता है, प्रेजन्टेंस दूसरा है रटलकार, रटलकार यानि की फ्यूचर टेंस, लटलकार में सब फ्यूचर के बारे में बताया जाता है, फ्यूचर से बिलेटेब, फ्यूचर टेंस तीजरा लकार है लंग लकार, लंग लकार यानि की पास्टेंस, लंग लकार यानि की पास्टेंस चाथा है लोटलकार, लोटलकार यानि की आग्या देना, लोटलकार में आग्या देना से संबंधित चानकारी दी जाते हैं आग्या देने में हम लोटलकार का इस्तमाल करते हैं इसी तरह शब्द रूप तीन प्रकार की होते हैं पुलिंग, स्ट्रीलिंग, एवं नकूसंगले शब्द रूप तीन प्रकार के समझ गया अप लोग अब हम लोग धातु रूप के बारे में विस्तार से पढ़ेंगे जिसमें सबसे प्रथम हैं लटलकार लटलकार में तीन वचन होते हैं एक वचन दी वचन बहुवचन तथा तीन पुरुश होते हैं प्रथम पुरुश मध्यम पुरुश उत्तम पुरुश तो बच्चों जो यह प्रथम पुरुश है यह फर्स्ट परसन नहीं दर्शाता यह थार्ड परसन दर्शाता है प्रथम पुरुश यानि थार्ड परसन थार्ड परसन जैसे वह थार्ड परसन जैसे वह तुम मध्यम पुरुश दर्शाता है सेकेंड परसन सेकेंड परसन सेकेंड परसन मतलब तुम तुम दोनो तुम सब उत्तप पुरुषदर्श आता है first person first person यानि कि मैं, हम दोनों, हम सब अब third person एक वचन में क्या आता है? third person एक वचन में आता है वह दूई वचन में आता है वे दो वह वचन में आता है वे सब वह, वे दो, वे सब मध्यम पुरुष यानि second person second person में, एक वचन में आएगा तुम दूई वचन में आएगा तुम दोनो वह वचन में आएगा तुम सब उत्तम पुरुष यानि first person first person में एक वचन में आएगा मैं दी वचन में आएगा हम दोनो भवचन में आएगा हम सब तो दोस्तो इस वीडियो में मैंने आपको संस्कित प्याक रहें के जो बेस है उसकी बारिक्यों के बारे में समझाया अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी प्राब्लम या दिक्कत आती है तो आप कमेंट करके मुझसे जानकारी ले सकते हैं आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर कीजेगा अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं अंटिल रेन गुडबाई टेक कियर